हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। आज की क्लास में हम आपको बताने जा रहे हैं व्यावसायिक सूचना के स्रोत के बारे में। पिछली क्लास में हमने बात की थी व्यावसायिक सूचनाओं के बारे में, वोकेशनल इंफॉर्मेशन के बारे में। आज की क्लास में हम बात करेंगे व्यावसायिक सूचना के स्रोत के बारे में कि व्यावसायिक सूचना प्राप्त करने के लिए कौन-कौन से प्रमुख स्रोत हैं। तो पहले हम बात करते हैं रेडियो एवं टेलीविज़न के द्वारा, by radio and television. Radio एवं टेलीविज़न के माध्यम से भी व्यवसाय से जुड़ी जानकारी प्राप्त होती है। कैसे? इनके द्वारा व्यक्ति को व्यवसायों की जानकारी, नियुक्तियां, समस्याएं व विभिन्न प्रशिक्षण संस्थाओं से संबंधित विस्तृत सूचनाएं प्रसारित की जाती हैं। जो रेडियो और टेलीविज़न होता है उसमें किसी व्यवसाय से संबंधित उसकी जो नियुक्तियां होती हैं, कि उसमें कितनी नियुक्तियां होनी हैं, उससे संबंधित जो समस्याएं हैं, जो प्रशिक्षण संस्थान है उससे संबंधित विस्तृत सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। इसके साथ ही वे विभिन्न व्यवसायों के विशेषज्ञों को आमंत्रित कर क्षेत्र विशेष के संबंध में जानकारी प्रसा-, प्रसारित करते हैं। मतलब जो टेलीविज़न का और रेडियो का कार्य क्या है कि उसमें जो विशेषज्ञ होते हैं उससे संबंधित क्षेत्र के, उनको आमंत्रित किया जाता है और वो उससे संबंधित जो व्यवसाय से संबंधित जो क्षेत्र होता है उससे संबंधित जानकारी प्रदान करते हैं, उससे संबंधित समस्याओं के बारे में चर्चा करते हैं, कैसे उसको प्राप्त किया जा सकता है इसके बारे में भी चर्चा करते हैं। रेडियो एवं टेलीविज़न भी व्यावसायिक सूचना प्राप्त करने का प्रमुख स्रोत है। सेकंड है पत्र पत्रिकाएं एवं समाचार पत्र द्वारा। व्यावसायिक सूचना के अंतर्गत विभिन्न पत्र पत्रिकाएं व दैनिक साप्ताहिक समाचार पत्रों का महत्वपूर्ण योगदान है। कैसे होता है महत्वपूर्ण योगदान? कि बहुत से ऐसे महाविद्यालय व प्रशिक्षण संस्थाएं हैं, उद्योग हैं, व्यवसाय हैं, अपनी अपनी पत्रिकाएं निकालते हैं, प्रतियोगी पत्रिकाएं प्रकाशित करते हैं, जिनसे वे अपने अपने क्षेत्र से संबंधित व्यवसायों की व्यवसायों की सूचना प्रदान करते हैं। इसके अलावा समय-समय पर विभिन्न समाचार पत्र भी व्यवसायों की जानकारी प्रदान करते हैं। मतलब पत्र पत्रिकाओं और समाचार पत्र के माध्यम से वो व्यवसाय से जुड़ी जो जानकारियां होती हैं उनको निकालते हैं। ठीक है, इससे क्या होता है कि जिन्हें व्यवसाय से संबंधित सूचनाएं प्राप्त करनी होती हैं वो उसके माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। उदाहरण के लिए इंडियन एक्सप्रेस, दैनिक जागरण, हिंदुस्तान टाइम्स इत्यादि में क्या निकलती हैं, सूचनाएं निकलती हैं व्यवसाय से संबंधित। इसके अलावा जो साप्ताहिक पत्र होते हैं जैसे रोजगार समाचार पत्र में भी विविध व्यवसाय से संबंधित जानकारी प्राप्त होती है। इससे पता चलता है कि व्यवसाय से संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए हम पत्र पत्रिकाएं, समाचार पत्र, रेडियो और टेलीविजन का सहारा भी ले सकते हैं। थर्ड है वेबसाइटों द्वारा।
आधुनिक समय में इंटरनेट का प्रचलन काफ़ी तीव्र गति से हो रहा है। इंटरनेट के माध्यम से किसी भी वांछित वेबसाइट को खोलकर उससे किसी भी व्यवसाय की संपूर्ण सूचना एवं प्रक्रिया की जानकारी ली जा सकती है। मतलब अगर आप रेडियो और टेलीविज़न से संपर्क नहीं करना चाहते, पत्र पत्रिकाओं से संपर्क नहीं करना चाहते, लेकिन अगर आप वेबसाइटों के माध्यम से भी अगर सूचनाओं को प्राप्त करना चाहते हैं व्यवसाय से संबंधित, तो उससे भी जानकारी ले सकते हैं। इसके द्वारा सूचना शीघ्र मिल सकती है, जल्दी मिल जाएगी, अल्प व्यय में मिल जाएगी, मतलब आपको ज़्यादा खर्च नहीं करना पड़ेगा और कम समय में भी सूचना उपलब्ध हो जाएगी। किसी भी प्रकार की सूचना आसानी से इससे प्राप्त हो जाती है। नेक्स्ट है रोजगार विनिमय केंद्र तथा रोजगार ब्यूरो। जिले के रोजगार विनिमय केंद्रों तथा रोजगार ब्यूरो से व्यावसायिक निर्देशन या परामर्शदाता व्यावसायिक सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं। जो परामर्शदाता हैं वो जिले के रोजगार विनिमय केंद्र हैं उससे और रोजगार ब्यूरो से व्यावसायिक निर्देशन या परामर्शदाता व्यावसायिक सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं। ये रोजगार केंद्र निजी तथा सरकारी नियुक्तियां भी करते हैं तथा ये केंद्र विभिन्न व्यावसायिक सूचनाएं एकत्रित करने तथा उनका वितरण का कार्य भी करते हैं। फिफ्थ पॉइंट है देश में प्रकाशित व्यावसायिक सूचना। सार्वजनिक एवं निजी दोनों ही क्षेत्रों में व्यावसायिक सूचना संबंधी साहित्य प्रकाशित करने का प्रयत्न किया गया है। व्यावसायिक निर्देशन के लिए व्यावसायिक सूचनाओं को प्रकाशित करने का कार्य निम्नलिखित अभिकरण करते हैं। पहला है रोटरी क्लब, दूसरा है रक्षा मंत्रालय, तीसरा है शिक्षा मंत्रालय, चौथा है स्वास्थ्य मंत्रालय, पांचवा है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय, छठवां है प्रशिक्षण संस्थाओं द्वारा प्रकाशित साहित्य। तो देश में प्रकाशित व्यावसायिक सूचना के माध्यम क्या है? रोटरी क्लब, रक्षा मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय, प्रशिक्षण संस्थाओं द्वारा प्रकाशित साहित्य। तो व्यावसायिक निर्देशन के लिए जो व्यावसायिक सूचनाएं हैं उनको प्रकाशित करने का कार्य ये अभिकरण भी करते हैं। नेक्स्ट है औद्योगिक क्षेत्रों एवं कारखानों के भ्रमण के द्वारा व्यावसायिक सूचना को एकत्रित करने का सबसे अच्छा तरीका औद्योगिक क्षेत्र हैं और जो कारखाने हैं उनका भ्रमण करना सबसे अच्छा तरीका है। इनके द्वारा सूचना जो है वो अधिक विश्वसनीय, व्यवहारिक तथा वास्तविक होती है। मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि जो समाचार पत्र में सूचनाएं प्रकाशित हो रही हों वो सही हों, लेकिन अगर आपने जिस व्यवसाय को चुनना चाहते हैं, अगर वहाँ के जो औद्योगिक क्षेत्र हैं और कारखानों को भ्रमण कर लेंगे तो आपको विश्वसनीय, व्यवहारिक और वास्तविक सूचना प्राप्त हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट है व्यावसायिक सूचना संबंधी फिल्में एवं चार्ट। सरकार प्रशिक्षण या औद्योगिक संस्थाएं, समाचार पत्र इत्यादि व्यवसाय संबंधी फिल्में तथा चार्ट तैयार करती है, जिसमें उनके क्षेत्र विशेष या अन्य क्षेत्रों की कार्य संबंधी सूचनाएं दी रहती हैं। मतलब जो एक व्यावसायिक सूचना प्रदान करने के लिए फिल्में एवं चार्ट का प्रयोग भी किया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है व्यावसायिक सूचना का महत्व एवं आवश्यकता। व्यावसायिक सूचना का महत्व एवं आवश्यकता को निम्नलिखित बिंदुओं के माध्यम से स्पष्ट किया जा सकता है। पहला पॉइंट है व्यवसाय या क्षेत्र विशेष का महत्व। निर्देशन के अंतर्गत शामिल व्यावसायिक सूचना सेवा न केवल व्यक्ति का बल्कि व्यवसाय का भी विकास संभव है। मतलब, मतलब जो निर्देशन के अंतर्गत जो शामिल जो व्यावसायिक सूचना सेवा है उससे केवल व्यक्ति का ही नहीं, जो व्यवसाय है उसका भी विकास संभव है। प्रत्येक कार्य क्षेत्र के लिए विशिष्ट योग्यताएं अपेक्षित हैं कि किस, किस व्यवसाय के लिए कौन सी योग्यता चाहिए, तभी उसका विकास संभव है। कि जिस क्षेत्र के लिए जो योग्यता चाहिए, अगर वो योग्यता उस व्यक्ति में है तो उस व्यवसाय में निरंतर प्रगति होने के भी आसार हैं। व्यवसाय सूचना क्षेत्र के द्वारा व्यक्ति के विभिन्न व्यावसायिक अवसरों व उसके लिए अपेक्षित जो प्रशिक्षण योग्यता है, प्रवेश प्रक्रिया है आदि की भी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। सेकंड है यथार्थ निर्णय, रियल डिसीजन। व्यवसाय की सूचना के सही वितरण व प्रयोग के द्वारा छात्रों को उनकी योग्यताएं व क्षमताओं के अनुसार विभिन्न व्यावसायिक अवसरों की जानकारी उपलब्ध हो जाती है, जिसके कारण छात्र जो है वो अपनी योग्यता व रुचि के अनुसार व्यवसाय का चयन कर लेता है। यथार्थ निर्णय के द्वारा क्या होता है कि जो व्यक्ति है उसको अपनी योग्यता और क्षमता के बारे में पता चल जाता है, जिससे वह अपनी योग्यता व क्षमता के आधार पर ही उस व्यवसाय का चयन कर लेता है जिसके लिए वह योग्य होता है। थर्ड पॉइंट है व्यावसायिक निर्देशन का आधार, बेस ऑफ वोकेशनल Guidance. जब निर्देशनकर्ता या परामर्शदाता कार्य जगत की सारी गतिविधियों से जागरूक होगा तभी वह व्यावसायिक निर्देशन को सफल बना सकेगा। तो इसके लिए जो परामर्शदाता है उसका मोटिवेट होना ज़रूरी है, जागरूक होना ज़रूरी है, तभी जो व्यवसाय से व्यवसाय में प्रवेश लेने वाले जो व्यक्ति हैं उनको वो जागरूक कर सकेगा, मोटिवेट कर सकेगा, तभी जो व्यवसाय है वो सफल बन सकेगा। व्यावसायिक निर्देशन की जो सफलता है वो व्यावसायिक सूचना पर ही निर्भर करती है। इसके अंतर्गत छात्र की योग्यता एवं क्षमता के अनुसार व्यवसाय से जुड़ी सूचनाओं को व्यावसायिक निर्देशन के माध्यम से प्रदान किया जा सकता है। ठीक है, व्यक्ति के अंदर जो योग्यता हो, ठीक है, व्यक्ति के अंतर्गत जिस प्रकार की योग्यता हो वो उस प्रकार का व्यवसाय चयन करे। अगर वो उस प्रकार का व्यवसाय चयन करता है तो व्यवसाय में सफलता मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट है व्यक्ति का अधिकाधिक विकास। किसी भी व्यक्ति या छात्र का अधिक विकास तभी संभव है जब वे अपनी क्षमताओं के अनुसार व्यवसाय जगत में प्रवेश करें। मतलब जो व्यक्ति है वो अपनी क्षमता और योग्यता के अनुसार अगर व्यवसाय का चयन करेगा तो उसका व्यक्ति का विकास भी संभव है तथा उन्हें उस कार्य के द्वारा प्राप्त होने वाला संतोष और अधिक प्रेरणा प्रदान करता है। नेक्स्ट है कुशल निर्देशन व परामर्श हेतु व्यावसायिक सूचना सेवा का अध्ययन आवश्यक।
व्यावसायिक सूचना का ज्ञान केवल छात्र या व्यक्ति के लिए आवश्यक नहीं है। इसमें यह बताया गया है जो व्यावसायिक निर्देशन है, व्यावसायिक सूचना है, उसका ज्ञान ऐसा नहीं है कि केवल व्यक्ति के लिए या छात्र के लिए आवश्यक हो, किंतु निर्देशनकर्ता या परामर्शदाता को निर्देशन या परामर्श सफल बनाने हेतु व्यावसायिक सूचना सेवा का अध्ययन आवश्यक है। मतलब जो निर्देशन देने वाला है या परामर्शदाता है, जो परामर्श देगा उसको भी व्यावसायिक सूचना का ज्ञान होना आवश्यक है, तभी तो वो सही ज्ञान दे सकेगा। जब वो सही ज्ञान देगा तो व्यक्ति भी अपनी क्षमता और योग्यता के अनुसार सही व्यवसाय का चयन कर सकेगा। नेक्स्ट टॉपिक है व्यक्तिगत सूचनाएं, Personal Information. व्यक्तिगत निर्देशन में आवश्यक सूचनाएं निम्नलिखित हैं। पहला है व्यक्ति के पारिवारिक जीवन से संबंधित सूचनाएं। दूसरा है व्यक्ति के मित्रों के संबंध में सूचनाएं। तीसरा है उसकी रुचियों, व्यक्तिगत विशेषताओं की जानकारी। चौथा है परिवार में होने वाले उत्सव, सांस्कृतिक व परंपरागत रीति रिवाजों के द्वारा रीति रिवाजों के द्वारा अर्जित सूचनाएं। फिफ्थ है विषयों के मित्रों, जो विषय के मित्र हैं, अभिभावक हैं, रिश्तेदार हैं, पड़ोसियों, अध्यापकों इत्यादि द्वारा जो प्राप्त सूचनाएं हैं। सिक्स है व्यक्ति के जन्म संबंधी, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक संतुलन संबंधी विशेषताएं या अन्य कोई घटना जिससे व्यक्ति के व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़े उसके विषय में जानकारी। तो व्यक्तिगत सूचनाएं जो Personal Information होती हैं वो क्या होती हैं कि परिवार से संबंधित सूचनाएं हो गई, मित्रों से संबंधित सूचनाएं हो गई, उनकी जो रुचि से संबंधित सूचनाएं हैं, जो व्यक्ति है उसकी रुचि से संबंधित सूचनाएं हो गई, जो सांस्कृतिक कार्यक्रम उनके परिवार में होने हैं उनसे संबंधित सूचनाएं हो गई, उनके मित्रों से संबंधित या अध्यापक से संबंधित सूचनाएं हो गई, उस व्यक्ति के जन्म से संबंधित सूचनाएं, शारीरिक स्वास्थ्य, मतलब कुल मिला के जो व्यक्ति है उससे संबंधित जो भी व्यक्ति हैं उनसे संबंधित जो सूचनाएं होती हैं वो व्यक्तिगत सूचनाओं के अंतर्गत आती हैं। व्यक्तिगत मतलब हो गया कि Personal Information. Personal Information मतलब हुआ कि जो व्यक्ति है व्यवसाय में चयन लेने वाला है उससे रिलेटेड जो भी सूचनाएं जो होती हैं उनको, उनका अध्ययन व्यक्तिगत सूचनाओं के अंतर्गत किया जाता है। सूचना सेवाओं के उद्देश्यों के बारे में देख लेते हैं। पहला है सूचना सेवा का उद्देश्य सूचना सेवा के माध्यम से विश्वसनीय एवं शुद्ध सूचनाओं का विवरण रखना है। सेकंड है सूचना सेवा का मुख्य उद्देश्य निर्देशन की प्रक्रिया को वस्तुनिष्ठ तथा वैज्ञानिक बनाने में सहायता प्रदान करना है। थर्ड क्या है, सूचना सेवा का उद्देश्य समस्त सूचनाओं को उनकी प्रकृति के अनुसार वर्गीकृत करने में सहायता प्रदान करना है। सूचना सेवा का उद्देश्य सूचना के विभिन्न स्रोतों का वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन करने में छात्रों की सहायता करना है। सूचना सेवा के उद्देश्य में उसकी विश्वसनीयता, शुद्ध सूचनाओं का विवरण रखना जिससे छात्र उनका प्रयोग जो है वो समुचित रूप से कर सके। सूचना सेवा का महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है निर्देशनकर्ता तथा छात्रों को एक ही स्थान, समय एवं धन का दुरुपयोग किए बिना सूचनाएं उपलब्ध कराना।
तो सूचना सेवा का जो महत्वपूर्ण उद्देश्य हो गया वो क्या है कि जो निर्देशन करता है तथा जो छात्र है, निर्देशनकर्ता तथा छात्र है, उसको एक ही स्थान पे कम समय में धन का उसका दुरुपयोग ना हो, उसके बिना सूचनाएं उपलब्ध कराना यही सूचना सेवाओं का उद्देश्य होता है। सूचना सेवा की विधियों की बात कर लेते हैं। सूचना सेवा की विधि वस्तुनिष्ठ एवं वैज्ञानिक होती है। सूचना सेवा का मुख्य कार्य नई नई सूचनाओं का शुद्ध एवं विश्वसनीय ढंग से एकत्रीकरण एवं वर्गीकरण करना है। सूचना सेवाओं के वर्गीकरण के बाद सूचनाओं का विवेचन एवं प्रस्तुतिकरण है। सूचना सेवा जितनी अधिक वैज्ञानिक एवं वस्तुनिष्ठ होगी उतनी ही अधिक सफलता को प्राप्त करने में सहायता होगी। इसमें यह बताया गया है कि जो सूचना सेवा है वो जितनी अधिक वैज्ञानिक होगी, जितनी अधिक वस्तुनिष्ठ होगी, उतनी ही अधिक सफलता को प्राप्त करने में भी सहायता करेगी। सूचना सेवा की विधियों को निम्नलिखित भागों में वर्गीकृत किया जाता है। पहला है सूचनाओं का एकत्रीकरण, कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन। सूचनाओं का एकत्रीकरण के अंतर्गत व्यावसायिक एवं शैक्षिक संस्थाओं के संपर्क स्थापित करके आवश्यक सूचनाओं का एकत्रीकरण किया जाता है तथा एकत्रीकरण के बाद इन सूचनाओं को आवश्यकता अनुसार वर्गीकृत किया जाता है। पहले जो आवश्यक सूचनाएं होती हैं उनको एकत्र किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है, बाद में इन सूचनाओं को आवश्यकता अनुसार वर्गीकृत किया जाता है। सेकंड है सूचनाओं का प्रदर्शन, डिस्प्ले ऑफ इंफॉर्मेशन। सूचनाओं के प्रदर्शन के अंतर्गत हम सूचनाओं को विभिन्न माध्यमों जैसे कंप्यूटर, वीडियो इत्यादि प्रकाशित सामग्रियों के रूप में प्रदर्शित करने के लिए रखा सकता है। इन सूचनाओं को वाचनालय, पुस्तकालय इत्यादि के माध्यम से भी प्रदर्शित किया सकता है। तो सूचनाओं का प्रदर्शन हम कई प्रकार से कर सकते हैं, वाचनालय में भी, पुस्तकालय में भी, इनके माध्यम से भी हम सूचनाओं को प्रदर्शित कर सकते हैं। थर्ड है सूचनाओं का संक्रमण तथा मूल्यांकन, Transmission and evaluation of information. सूचना संक्रमण के अंतर्गत आधुनिक संप्रेषण तकनीकी के प्रयोग द्वारा सूचनाओं को छात्रों तथा निर्देशनकर्ताओं तक पहुंचाने की व्यवस्था की जाती है। जो सूचनाएं होती हैं उनको जो निर्देशन करता है उन तक पहुंचाने की व्यवस्था की जाती है तथा सूचनाओं के मूल्यांकन करने की क्षमता का विकास करने के लिए समुचित प्रशिक्षण, कार्यशालाओं एवं गोष्ठियों का आयोजन किया जाता है। और इसका मुख्य उद्देश्य होता है छात्रों को निष्पक्ष भाव से सूचनाओं में निहित अर्थ को समझने में सहायता करना। तो आज क्लास में हमने क्या पढ़ा? आज की क्लास में हमने पढ़ा व्यावसायिक सूचना के स्रोतों के बारे में, व्यावसायिक सूचना के महत्व एवं उसकी आवश्यकता के बारे में, व्यक्तिगत सूचना के बारे में पढ़ा, सूचना सेवाओं के उद्देश्यों के बारे में पढ़ा, सूचना सेवाओं की विधियों के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे का टॉपिक डिस्कस करेंगे। बीएड एंड सीटेट की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।